नमस्कार, 10 Minute Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे बादाम मिल्क, और वो भी बहुत इजी तरीके से। बादाम हमारी सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। गर्मियों में हमें भिगो के खाना चाहिए तो इसकी तासीर ठंडी हो जाती है, और सर्दियों में सारे ड्राई फ्रूट हमको ऐसे ही खाने चाहिए तो उसकी तासीर गर्म रहती है। तो आइए देखें बादाम मिल्क बनाने के लिए हमें किस किस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी।
तो Badam Milk Shake बनाने के लिए सबसे पहले हम एक छोटा बाउल लेंगे और इसमें 30-35 बादाम डालेंगे। इन बादामों को हम भिगो देंगे 12 से 24 घंटे। जब हम 12 से 24 घंटे तक बादाम को भिगोकर रखते हैं तो बादाम की तासीर ठंडी हो जाती है। गर्मियों में हमें कम से कम 12 घंटे भिगो के खाने चाहिए। बादाम की तासीर बहुत ठंडी हो जाती है। आपको पता ही है कि बादाम हमारे दिमाग के लिए बहुत अच्छे होते हैं। इसमें कैल्शियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस सब कुछ हमको मिलता है। ये हमारी बॉडी के लिए बहुत फायदेमंद है। बादाम भिगोए हुए 12 घंटे हो गए हैं। अब हम इनको छील लेंगे इस तरह से। इस तरह से हम सारे बादाम छील लेंगे। हमने बादाम छील लिए हैं, ये देखिए। अब हम एक मिक्सी का जार लेंगे और इसमें ये सारे बादाम डाल देंगे। इतने बादामों से हम 2 ग्लास Badam milk बनाएंगे। देखिए, शुगर तो हमको डालनी है तो हम अभी शुगर डाल देंगे इसमें 2 चम्मच। शुगर आप स्वादानुसार कम ज्यादा कर सकते हैं। अभी शुगर डालने का एक कारण और भी है, क्योंकि बादाम हमारे बहुत कम है तो बारीक पेस्ट बनना मुश्किल है। शुगर के साथ में ये बहुत फाइन पेस्ट बनके तैयार हो जाएगा। अब हम इसको मिक्सी पे रख के और पेस्ट बनाएं। इसमें अब हम 1 चम्मच मिल्क डालेंगे, 1 चम्मच और डालेंगे। ये देखिए, हमने इसमें 2 चम्मच मिल्क डाला है। आइए देखें, अब ये सही नहीं पिसा है। 1 चम्मच मिल्क इसमें हम और डालेंगे और ये सब मिक्सी में इस तरह से डाल देंगे, क्योंकि हमें पेस्ट थोड़ा फाइन बनाना है।
अब हम इसको इस तरह से छुरी से छुटा के और बीच में इकट्ठा कर देंगे पूरा। ये देखिए, ऐसे इकट्ठा कर देंगे। अब हम इसे फिर से पीसेंगे। ये देखिए, हमारा पेस्ट बिल्कुल फाइन बनके तैयार हो गया है। हमें ऐसा ही पेस्ट चाहिए। ये देखिए, ऐसा ही पेस्ट चाहिए हमें। थोड़े बहुत हल्के फुल्के दाने रहते हैं तो मिल्क के साथ बहुत अच्छे लगते हैं। पेस्ट बनके तैयार हो गया है हमारा। अब हम एक कढ़ाई लेंगे और ये फुल फैट मिल्क इसमें डालेंगे। हमने फुल फैट मिल्क लिया है क्योंकि badam milk थोड़ा गाढ़ा गाढ़ा अच्छा लगता है। पाउडर, अब हम इसमें दो चम्मच मिल्क पाउडर डालेंगे। ये देखिए, तो हम इसमें ये वाला पेस्ट बादाम का डाल देंगे। दो चार धागे केसर के डालेंगे, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, डालना चाहे तो डालें, ना डालना चाहे तो ना डालें। अब हम गैस जलाएंगे और गैस पर ये कढ़ाई चढ़ा देंगे। इन सब चीजों को मिक्स करेंगे और इसको थोड़ा सा पकाएंगे, दूध थोड़ा गाढ़ा करेंगे। वैसे हमने इसमें मिल्क पाउडर डाल दिया है तो हमें ज्यादा टाइम नहीं लगेगा गाढ़ा करने में। सारा प्रोसीजर हमने गैस के नीचे ही पूरा कर लिया है। अब इसको पाँच सात मिनट हमें गरम करके और थोड़ा सा मिक्स करना है। बादाम बादाम अच्छी तरह से गरम करने से इसमें मिक्स हो जाएंगे। जो हमने बादाम का पेस्ट बनाया है वो गरम होके वो भी थोड़ा सा गाढ़ा होता है, वो भी दूध को गाढ़ा करेगा। तो अब हम इसको चलाएंगे ऐसे ही। हमारा badam milk गाढ़ा हो गया है, ये तैयार हो गया है बिल्कुल। शुगर आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, अगर आपको ज़्यादा खानी है तो आप और ज़्यादा डाल सकते हैं। जब ये ठंडा होगा तो ये और गाढ़ा हो जाएगा। अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे तो ये गाढ़ा हो जाएगा। तो ये एकदम से ऊपर नहीं आएगा, ये धीरे धीरे ऊपर आएगा। तो हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर देते हैं और इसमें एक ड्रॉप येलो कलर डालेंगे। ये हमारे पास येलो जेल कलर है, ये देखिए एक ड्रॉप डाला हमने। ये टोटली ऑप्शनल है, हमने केसर भी डाला है इसमें। अगर आप डालना चाहें तो डालें और ना डालना चाहे तो ना डालें। ये देखिए हल्का सा पीला कलर, ये कितना अच्छा लगता है बहुत। यहाँ अब हमारा ये badam milk बिल्कुल तैयार हो गया है, उतार लेंगे। अब हम इसको गैस के नीचे उतार लेंगे।
ये अब हमने नीचे उतार लिया है इसको। सर्दियों में ये ऐसे ही गर्मा गर्म सर्व किया जाता है, लेकिन गर्मियों में ये ठंडा अच्छा लगता है, इसलिए हम इसको एक बाउल में निकालेंगे पहले। अब हम इसको इस बाउल में निकाल लेंगे, डालेंगे। अब हम इसमें एक चम्मच रोज वाटर डालेंगे। ये बहुत अच्छी खुशबू लगती है इसकी। दो चार ड्रॉप केवड़ा की डालेंगे, केवड़ा जल। ये देखिए, इसमें ऐसे लेके बहुत ज्यादा नहीं डालना है, इसकी तीन चार ड्रॉप ही डालनी है बस। गर्मियों में केवड़ा ठंडा भी रहता है और खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। किसी भी मिठाई में गुलाब जल और केवड़ा डालो, बहुत अच्छा लगता है। इस दूध को ठंडा होने के लिए दो घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। हाँ जी, दो घंटे हो गए हैं। अब हमने इसको फ्रिज के बाहर निकाल लिया है। ये ठंडा हो गया है। गर्मियों में ठंडा बहुत अच्छा लगता है। तो आइए अब हम सर्व करेंगे। हमने ये दो ग्लास लिए हैं। अब इसको हम इस तरह से पहले मिक्स करेंगे, जिससे बादाम का जो पेस्ट है भारी होके कहीं नीचे तो नहीं बैठ गया है। ये देखिए, ये बहुत अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है। मैं इसमें एक चुटकी जितना इलायची पाउडर डालूंगी। ये ऑप्शनल है, आप डालना चाहो तो डालो, नहीं डालना चाहो तो ना डालो। इसको हम मिक्स कर लेंगे। इसकी भी खुशबू बहुत अच्छी आती है। और तीनों चीजों में से गुलाब जल, केवड़ा, इलायची पाउडर में से अगर आप एक चीज डालेंगे तो भी बहुत अच्छा लगता है। तो अब हम सर्व करेंगे। ये लीजिए, हमारा बादाम मिल्क सर्व हो गया है। और हमने दूध का एक पैकेट लिया था तो हमारे दो ग्लास बनके तैयार हुए हैं। अब ये हमारा सर्व हो गया, ये पीने के लिए बिल्कुल तैयार है। बादाम मिल्क सर्व कर दिया है। अब हम इसकी गार्निशिंग करेंगे। गार्निशिंग के लिए हम इसमें थोड़े से पिस्ता की कतरन डालेंगे। ये हमने पिस्ता की कतरन तैयार की है। ये बहुत सुंदर लगता है देखने में, ये देखिए। और थोड़े से बारीक कटे हुए बादाम डालेंगे, एक दो टुकड़े। ये देखिए, हमने बाद-, बादाम, ये बादाम हमने बारीक काट के रखे हैं।
तो आप भी बनाइए, पीजिए और पिलाइए और कमेंट्स में लिख के ज़रूर बताइए कि इजी सी ये हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी। मिलते हैं एक और अच्छे वीडियो के साथ, तब तक आप अपना ध्यान रखना, लेकिन आप लिखकर ज़रूर बताइएगा। चैनल को लाइक, शेयर और Subscribe करना ना भूलें।